कि यहां सब्सक्राइब नहीं यह थेखो ठीक है अभी ब्लर थोड़ा खताम हुआ ब्लर थोड़ा खताम हुआ जेपी आपको दिखाई दे रहा है बता सिकते हैं बेटर हुआ एक सब्सक्राइब बेटर हुआ हाँ काफी बेटर है यार अरे अरे यार... यदि बहुत अच्छा हुआ तह बोल दो ना... बहुत अच्छा हुआ है शरमा क्यो रहे हो नम्बर नहीं मिलेंगे एक्स्ट्टाइब इससे यह बेटर है सर चलिए सर यस वेटर यस को आलीज से साफ कर रहो है सर एक बार कुनन मार्कर अरज कर दो एक तो यह क्या वर्ट तो थी तो हो ही गया वर्ट थी हो गया हम वन तू थी कर फोर से शुरू कर दो ना बेटा फोर से शुरू करें गाइस फोर से चालू करते हैं सर आप बहाँ पर देखें और फोर से शुरू करें गाइस थोड़ा पेशेंस रखना सीखिया आप लोग के लिए यदि आप अच्छा नहीं देख पाता है तो हम उजी कोशिश करेंगे ठीक है पर थोड़ा सा पेशेंस रखो रखो इन इस वैं प्रसट रर अच्छा सारे बता दो फिर लो नहीं देखे bright आप बीड utilize नहीं आप अच्छा नहीं ब्लोग कि अभी पीस्फुल है दिख्राइब सब को आगे दिख्राइब आराम से चीक है तो सरी पार थर्ड इनके लिए वापस रिपीट कर दीजिए वादा फिर आगे कर दीजिए चलो बेटा थर्ड देखते हैं कि थर्ड वाले को फिर पी ओसी जर्ट करते हैं दोरों तरीके से मैं बताता हूं कि बेसिकली है क्या कि जो थर्ड पॉस्चिन था ब्यूटेन इसको मैंने बैलेंस कर दिया है फोर सी ओटू फाइब एच्टो एट और फाइब थर्टीन थर्टीन का मतलब थर्टीन थर्टीन वाइड टू और यह होगी एक तरीका हमारे पास सॉल्ट करना है कि बैलेंस करके इसमें हम बता सकते हैं C4H10 का पूरा मॉलकुलर वेट क्या है 58 ग्रम टीक है और यह कितना है 4 इंटू 44 CO2 का मॉलकुलर वेट 44 है तो 58 ग्रम C4H10 गिफ्स 4 इंटू 44 ग्रम सी ओटू इंटू 1 ग्रम C4H10 गिफ्स 4 इंटू 44 अपान 58 इंटू 1 और यह अप्रॉक्स थी ग्रम अजे इंटू 1 वे तो यह है कि आपको पूरी एक्वेशन को क्या करना पड़े बैलेंस करना पड़े इसकेंड वे है प्योएच या प्योएच का आप समझ लीजे है क्या इसकी फु कंजर्वेशन प्रिस्पिल ओफ एटम कंजर्वेशन यहां पर आपको कोई एक्वेशन लिखने की जर्वत नहीं है C4H10 से CO2 गैस फॉम होगई इसका वेट मुझे गिवन है वन ग्रैम और इसका वेट मुझे कैल्कुलेट रना है मालन लेट है एक्स ग्रैम कि अब आपको सिर्फ यह देखना है कि यहां से यहां पर कौन सा एक्टम कंजर्वेशन का मतलब है कि सारा का सारा एक्टम उसमें ट्रांसफर हो जाए तो आप देखें कार्बन टोटली ट्रांसफर्ट इंट्वाटर में तो नहीं किया था ओपर की एक्वेशन देखो बहुत ध्यान से इसको देखने की जरूत है इस लोग इन टू मोल से मटिप्लाई कर लो अब यहां पर आप कुछ भी चीज कैल्कुलेट कर सकते हो अगर मुझे मान लोग मोल को मुझे तीन फ़र्म होती है रखने की एक तो वेट इस फॉर्म में एक वाल्यूम की फॉर्म म तो यहां पर दोनों वेट हैं तो दोनों को उसी फॉर्म में रख देते हैं यह फोर कार्वन है फोर लिया मैंने multiply करा more of C4H10 more क्या होते है वन अपॉन मॉलिक्लर मांस 58 इस इकल टू इसमें कार्वन कितने हैं वन इन्टू एक्स अपॉन 44 और बस हो गया अब इसमें आप देखिए POAC से फाइदा कितना हो यहां मुझे पूरी equation को balance करना पड़ा और यहां पर क्या है POAC से एक line में answer without balancing any equation तो POAC समझ मैं POAC में आपको balance नहीं करना बस यह देखना है atom कौन सा कंजर्व है जितने भी atom हो उससे multiply कर दो mole mole को उतने number से multiply कर दो यहां पर यह कारवन है one into x upon 44 that is the option तो यह मैंने basically तीन डिफरेंट डाइप पर question लिए first वाले question में तो पूरा आपको residue calculate करना था second मैंने limiting reagent कर लिया और third POAC पर base question था first वाले में भी POAC से काफी कुछ solve करना पड़ा था next question again POAC का आप देखो कितना आसान हो गया मैं इसे दोनों तरीके से आपको बताता हूँ guys अभी cleaner guys समझे आ रहा है अब प्लीज दिन आप focus करो मतलब weapon search अभी पढ़ोगे न तो आपको concept बिलकुल precisely समझ में आ जाएंगे तो आप focus करो थोड़ा disturbance हो हमारी cycle I am really sorry about it हम लोग इसको सही तरीके से fix अब fix हो गया प्लीज फोकस करो आराम से ठीक है और लवली निगम प्लीज गाइस तमाशा मत करो हम आगे बढ़ते जाएंगे आपका मिस हो गया बाग में जाके वीडियो देख लीजेगा यूट्यूब पर अभी बोर्ट पे focus करो प्लीज चैट कम करो अभी सब कुछ दिखाई दे रहा है क्लियर्ली राइट सब कुछ क्लियर्ली दिखाई दे रहा है आराम से focus करो सर्जो बोल रहे ना एक एक चीज़ को है ना पकड़के बैट जाओ ठीक है बहुत फाइदा हुग है इस session के अंदर चलिए गाईज अब देखे फॉर्थ question जो है एक concept तुम्हें मैं और सिखाता हूँ कि किसी भी equation को balance करना है कैसे equation balance करी जाती है प्योएसी तो हई उससे question easy हो जाते हैं लेकिन अगर कभी balancing करनी पड़ जाए ता हम कैसे balance भी करते हैं जैसे यह question था FeH2 पर oxygen से Fe2O3 प्लस SO2 FeH2 प्लस oxygen इसमें basically न मैं दो concept एक साथ आपको बता रहा हूँ Fe2O3 प्लस SO2 जैसे मुझे इस equation को balance करना है balance करने के लिए क्या करोगे एक line होती है inverse of n factor SO is the mole ratio आपको कोई method की जरुवत नहीं होती ना oxidation number method ना iron electron method inverse of n factor ratio is the mole ratio यह line आपको धिहान रहा हूँ अब यह यहाँ पर n factor calculate करते हैं This is the redox reaction n factor के लिए total moles of electron loosed or gained by one mole of the substance is the n factor total moles of electron loosed or gained by one mole of the substance is the n factor तो यहाँ पर अगर हम देखें Fe plus 2 है sulfur minus 1 है iron pyre here Fe is plus 3 and sulfur is plus 4 Fe plus 2 से Fe plus 3 में गया how many electrons are loosed क्योंकि plus 2 से plus 3 में जा रहा है increase कर रहा है तो 1 electron is loosed sulfur minus 1 से plus 4 में गया minus 1 से plus 4 मतलब 1 sulfur loosed 5 electrons here 2 sulfurs are present तो total electron कितने loosed हो जाएंगे 10 electron loosed हो जाएंगे तो इसको हम लिखेंगे minus sign लगा रहा हम loosed करने के लिए 2 into 5 electron यहां में एक redox का concept भी सीख रहे है आज के session में redox भी था तो वो भी concept एक साथ आ रहे यहां पर net electron loosed कितने हो गए 11 electron loosed हो गए 11 electron loosed हो गए सोदा एन फैक्टर इस इकर टू 11 फॉर एपिस्टू इस इस क्लियर कि वन एलेक्टॉन आइरन ने लूच करा सल्फर में minus 1 से प्लस 4 5 एलेक्टॉन लूच करे 2 सल्फर है तो टोटल एलेक्टॉन लूच 10 हो गए टोटल एलेक्टॉन लूच 11 हो गए तो एन फैक्टर इस 11 नाओ ऑक्षीजन देखते हैं ऑक्षीजन 0 से माइनस 2 दोनों साइड मेंटर एक ऑक्षीजन 0 से माइनस 2 में कन्वेट हो रहा है एक ऑक्षीजन 2 एलेक्टॉन गेन कर रहा है क्योंकि ऑक्षीडेशन नंबर क्या हो रहा है कम हो रहा है दो oxygen कितने electron gain करेंगे 4 electron gain करेंगे तो यहाँ पर oxygen का n factor क्या हो गया 4 अब देखो इसे balance करना बिल्कुल एक line में होगा n factor ratio क्या आज़ा 11 is to 4 आगया नहीं आगया 11 is to 4 मोल रेशो क्या होगा मोल रेशो क्या होगा फोर इस्टू 11 होगा is it clear 4 and 11 इसके आगय के coefficient आगया अब यह आप वैसे नहीं कर सकते तो 4 and 11 इसके coefficient आगया अब जब हो यह balance हो के आगयी मेरे साथ 4 f e s 2 11 o 2 gifts f e 2 o 3 a plus s o 2 4 iron head 4 iron यहां 2 iron is it 2 f e 2 o 3 अपने आप बैलेंस होती चलिए कि आपको इदर टच नहीं करना उदर बैलेंस कर दीए sulfur कितने हैं हो मैनी sulfur atoms आप पिजाए 8 sulfur 8 sulfur का महला 8 s o 2 oxygen is already balanced this is the balanced equation एक तरीका आपके पास यह है इससे आप question को solve कर यह जो मैंने थर्ड वाला बताया था ना कि एक balance करके आप solve कर सकते हैं तो balancing में मैंने आपको यहां पर बता दी कि how reaction is balanced कैसे reaction को balance करा जाएगा आपको के वलन फेक्टर निकालना है एक तो पॉस्चन आप इससे solve कर सकते हैं कि यह 2 gram दे रखा है और यह आपको क्या निकालना है sulfur dioxide शैद calculate करनी है ना sulfur dioxide calculate करनी हो जाएगी 4 into जो भी इसका molecular mass of 56 इसका होता है 32 64 यह 120 यह हो गया 124 into 120 गे 8 into 64 तो 2 gram gives how much sulfur dioxide you can calculate लेकिन दूसा तरीका मैंने अभी आपको बताया POAC से solve कर लो मत करो balance यह सारा काम करने की जरुवत ही नहीं है आपको क्या करना है POAC नगा रखा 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 यह मुझे रखा है टू ग्रैम और यह मुझे calculate करना एक्स ग्रैम आप देखिए यहां पर sulfur atom कंजर हो गया नहीं हो गया sulfur atom is oxygen is also balanced 8 to 16 और 622 11 to 22 यहां पर आप देखिए sulfur atom कंजर हो रहा है नहीं हो रहा है sulfur atom कंजर हो रहा है sulfur atom के लिए POAC का यूच कर सकते हैं which are POAC for acid 2 into दिखाई तेरा गाइच 56 and 32 64 that is 120 is equal to 1 into x upon 64 सब्सक्राइब क्यों काफी स्पेस है अभी इतना अनल स्पेस नीचे है ना इसमें देख सकते हैं so x is equal to a जाएगा across 2.13 this is the answer यह एक लाइन में आपका solve हो जागा सिर्फ इतने part में आपका solve होगी है इसमें कोई balance नहीं करना पड़ा कुछ नहीं करना पड़ा लेकिन आप से कभी कभी question यह आता है कि इसके आगे x लगा दिया है अब यह मैं दूसरा question बता रहा है यह p o a c का नहीं है इसके आगे x लगा दिया इसके आगे y लगा दिया इसके आगे a लगा दिया आप से पूचा coefficients बताओ x y z a x y z a तब आपको इस तरीके पर आना पड़ेगा x y z a यह value जो ज़िए है कि जो भी बेट निकालने तो पोसी से कर लेंगे लेकिन एन फेक्टर इज आंसो दा important part और इससे आप कहीं भी balancing अभी तो हम आगे बढ़ेंगे इस पर जो questions आएंगे न एन फेक्टर बेस्ट जो question आएंगे वो question आप आने शुरू हो जाएंगे तो यह अभी तक जो हमने questions करें यह questions थे limiting reagent का concept सीखा हमने POAC लगाना सीखा plus balancing हमने सीख लिए अब जो अगला part आ रहा है that is the titation base, titation base में milli equivalents को आखको बराबर करें तो इसको रोट कर लिए question number 1 का 1 है, 2 का 3 है, 3 का 3 है, 4 का, सबके answer लिखते हूं, उसमें तो कोई issue हो नहीं है तो तब तक हम बता कर लिए, 5 का 2 है, 6 का 2 है, 7 का 3 है, 8 का 2 है, 9 का 1 है, 10 का 2 है, 11 का 1 है, 12 का 1 है, 13 का 2 है, 14 का 1 है, 15 का 2 है, 16 का 3 है, 17 का 3 है, 18 का 1 है, 19 कर 3 है 20 कर 2 है चले गाइज यह दिखाई दे रहे है यह दिखाई दे रहे है गाइज है ना इनको एंफाक्टर थोड़ा बहुत और एक बार बता सकते हैं तो यह जो ताइम है आपके पास विपिन सर के साथ शांती से जो बोर्ट पर पढ़ा रहे है उसको समझने में उसको एब्सॉप करने में यूज करिए चैट आप जिंदगी पर कर सकते हैं आराम से उसे समझे उसे कुछ समझे नहीं आता पूछ रीजे यदि हमें लगा कि यहां पर उसको वापिस एक बार कर सकते कर देंगे पर हमें यह भी देखना कि टाइम जिता है उसके अंदर कैसे सारी चीज़े कवर की जा कि यहां मेरे दो कोशन दियें उसे और सेवं होता है और यह यह जोड़ो गांसेप्ट मैंने यहां पर यूज करें एक में सिंपल टाइटेशन और एक में बैक तरिश थोड़ा सा आइडिया मैं तुम्हें देता हूं एक तो आपको मिली इकुवरेंट्स को रखना आजि मिली एकुवरेंट्स Of Any Compound , क्या होगा है में दो फर्म में मिली इकुवरेंट्स को रे पेजेंट करा जाता है एक तरीका होता है डबलू बेटी फर्म में डबलू अपॉट ऑं एउन दू मतवाट्स W is the weight of substance, E is the equivalent weight. Equivalent weight of any substance is equal to molecular weight upon N-factor. N-factor अभी आता जाएगा. है न, बीच बीच में यह अभी N-factor आते जाएगा. तो E is the equivalent weight, molecular weight upon N-factor. Second way होता है, normality into volume in M-l. तो लगाते हैं न, N1 V1 is equal to N2 V2. Basically मैंने milli equivalents को पराबर कराएगा. अब एक बात धिहान रखिए. कोई भी चीज, जैसे A plus B, C plus D, D plus E gives F. यह मुझे गिवर. कोई भी चीज, आपस में react कर रही है, और उससे कोई भी product बन रहा है, वो दूसरे का reactant बन जा रहा है, फिर another product बन रहा है, सबके milli equivalents आपस में बराबर होते हैं. इसमें भी आपको equation को balance नहीं करने. equation को balance करने की ज़र्वत नहीं है. अभू सके मिलिंकॉलेंट्स आपस में बराबर होते हैं मिली कुलेंट ओव a इस इकल टु मिली कॉलेंट ओव c इस इकल टू मम्ली कॉलेंट ओफ ऑफ इस इकल टू मिली कॉलेंट ओफ अब मानलिजे आप होता क्या है कि आ मानलो आपको ए ग्राम splend सब्सक्राइब करें अब बीच के स्टेप सारे स्किप कर जाओ यह वी एक इतना शांदार तरीका है कि आपको कहीं भी इक्वेशन को बैलांस नहीं करता है कि मल्टी स्टेफ को खोच और रियक्शन नहीं भी पथा एसमाज मेल इस से यह बना सब केकोया विली कॲבהो आप इसमें सारे step skip कर सकते हो, यह यह मैं इसके बराबर कर सकता हूँ और एक लाइन में कॉश्चन होना है एक लाइन दूसी लाइन ही नहीं लगाए जैसी रिक्वार्मेंट हो वैसा फुट करते हैं चलो वेट से वेट निकालना तो मझे क्या करना है डबलू वन अपउन इंट वन था हो जाएं तीगर अब इसमें टाइटेशन बेसिकली क्या होता है एक लिप्स इमाउंट को वेट निकालना है तो वहित आपको कैलकुलेट कर डई अब देखने इसमें दो टाइप के टाइटेशन होते हैं एक इसमानलिचा का है question number six जो है back titration concept यही रहेगा question कैसा भी आ जाया सारे question कर दो इसी concept पे होंगे इसके अलावा कोई तीसरा concept यूज ही नहीं होगा तो basically होता क्या है कि एक simple and back पहले उसका मैं concept बताना चाहा हूँ question तो होई जाया हूँ मान लोग A और B का एक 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 इसकी सी से reaction हुई इसका weight मुझे given है 1 gram मान लेते हैं C के milli current given है NB की form है मैंने मता है milli current यह भी रख सकते हो N into V तो इसके milli current दे रखे है मुझे और मुझे निकालना है percentage composition of A and B अब मुझे क्या पता होना चाहिए कि कौन सी चीज C से react कर रही है मान लिजे A C से react कर रहा है B नहीं कर रहा है ऐसा भी तो हो सकता ना कि pure compound हो और impurity मुझे निकालनी हो percentage purity निकालनी हो तो B नहीं कर रहा है A कर रहा है या B कर रहा है A नहीं कर रहा है अगर A C से react कर रहा है मान लेते हैं और B react नहीं कर रहा है तो सीधे बस A claim में आएगा milli current of A is equal to milli current of C जो चीज आपस में react कर रही है उसके milli current बराबर कर दो गए और A के milli current इस फॉर्म में रख दो डब्नू अपनी इंटो 1000 और B के milli current NB की फॉर्म में रख दो डब्नू निकल जाएगा A पता चल लिए हम माद ये 0.5 gram आगे तो percentage composition आजाएगा 0.5 upon 1 into 100 percentage of age 50% B भी कितना हो जाएगा 50% हो गया 100 simple titration का question बहुत easy होता है अब जैसे यह fifth वाला है मैं इसी का example इसी के नीचे ले लेता हूँ simple titration में इतना part given होगा अब आज इस question को पढ़ो पेपर तो है न सबके पास मैं पढ़के भी बता रहा हूँ आपको दे रखाए 2 gram mixture of k2 co3 and kcl it's completely reacted with 100 ml n by 10 scl the percentage of k2 co3 in the mixture मैं इसी में आपको बता रहा हूँ कि ये जो lv आपको given है scl है 100 ml n by 10 c क्या चीज़ है scl समझ देगी कोशिश करना है a क्या चीज़ है a2 co3 b क्या चीज़ है kcl अब आपको ये पता होना चाहिए which reacts with scl which reacts with scl this is the salt of strong acid and strong base strong acid strong base ke salt neutral salt it cannot react with acid as well as base strong acid strong base ke salt neutral salt होते है it cannot react with acid as well as base only k2 co3 reacts with scl only k2 co3 only k2 co3 react करेगा तो अभी मैंने आपको क्या समझा रहा है milli equivalent of a is even to milli equivalent of c कर दोगे weight of k2 co3 आजाएगा नहीं आजाएगा अब k2 co3 का n factor देखो salt का n factor क्या होता है total positive और total negative charge is the n factor of salt total positive charge दो positive है दो negative है यहां पर मैंने क्या कर दिया milli equivalent of k2 co3 is equal to milli current of scl scl यह कर दो मिली current of k2 co3 क्या होगा देखो w करते हैं इसको रखते है w upon इसका होता है 138 divided by 2 that is 69 into 1000 देखते जाओ मैं बिल्कुल इसी पर रखते जा रहा हूँ scl का मुझे दे रखता है 1 by 10 into 100 1010101010 w is equal to क्या हो गया 0.69 gram k2 co3 हो गया और question सोल आपका क्या है percentage of k2 co3 पूछा गया है percentage of k2 co3 में यह रही देता हूँ percentage of k2 co3 is equal to क्या होगा 0.69 upon 2 into 100 that is 34.5% यह आपका concept था simple titration simple titration में जो भी mixture given होगा उसमें से एक चीज c से react कर रही होगी c के milli current आपको given है तो जो भी चीज react कर रही है उसके milli current आपने कर दिये बराबर milli current बराबर करके weight आ गया weight आ गया percentage प्योटिया यह percentage composition is it clear यह सबको clear है divided by 2 इसलिए करा गया है क्योंकि k2 co3 का n factor 2 होगता equivalent weight निकाल दा है equivalent weight होता है molecular weight upon 2 molecular weight upon 2 सही है तो 138 divided by 2 equivalent weight होगया equivalent weight 69 और इसलिए हमने divided by 2 का clear आप देखें दूसरा concept यह मेरा fifth वाला question भी हो गया यह fifth number का question यहां पर solve भी हो गया simple titration पर अगला concept अगला concept है back titration back titration पर back titration में देखो क्या है कैसे करेंगे क्या change है यह आपने note कालिया note कालिया note कालिया ? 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 अगर दोनों रियक्ट कर रहे हैं तो उसके लिए कैसे करेंगे वो भी देख लेख लिए इसमें और कंडिशन आ सकती है सिंपिल टाइशन में जैसे यह माल दो वन ग्रैम और इसके सी के एक और एट वी की फॉर्म में दे रख जाए अभी मैंने जो कंडिशन बताई थी कि वन अब दा रियक्टेंट रियक्ट विसी आइदर ए और भी लेकिन कंडिशन अगर यह आजाए कि इस बोथ हैं भी रियक् होगे उस केस में देखो करना क्या होगा कि इसको मैं x ग्रैम तो वाट इट मेल बी वान माइनस एक्स ग्रैम और a and b जब अगर दोनों रियक्ट करना हैं तो दोनों के मिलीख में प्लस करके एकल टू मिलीख में ब्लाइट ऑफ सी होंगे तो इसको कैसे लिखेंगे इस यह basically neat में ना यह लंबा portion हो जाएगा लेकिन फिर भी तुम्हें पता होना चाहिए यह बोथ A and B react with C then milli current of A plus milli current of B is equal to milli current of C क्या हो जाएगा? milli current को रखने के तरीके क्या बताएं? W upon E into 1000 अब इसे मैंने रख़ा A को X upon equivalent weight of A into 1000 plus 1 minus X upon equivalent weight of B into 1000 इस इसे मैंने बताएं हो जाएगा? अब आप देखेंगे आपको यह पता है यह पता है equal and weight दोनों के पता होंगे known compound होंगे you can calculate X X आते ही percentage of A अगर मुझे निकालना है तो X upon 1 into 100 और percentage of B हो जाएगा 1 minus X upon 1 into 100 solve हो जाएगा तो दोनों condition हो सकती है एक चीज रियाक कर रही हो या दोनों चीज़े रियाक कर रही है आपको इस तरीके से जाता है एक चीज रियाक कर रही है बहुतीजी हो जाता है फिर तो direct million equivalent बराबर कर दो solve हो जाता है ठीक है गाइस समझ में आ गए यह वाली चीज गाइस यही इस सारे session की बूटी है कि यह जो concept है न जब विपिन सर समझा रहे न अच्छी तरह समझ में आ जाएगे आप अभी तक जहां पर भी पड़े होगे इता क्लियर नहीं होगा अब इसका फायदा उठा लीजे ताइम जादा नहीं बचा सर बच्चे एचीज पूछें कि टाइट्रेशन नीट के साब से इंपोर्टेंट है क्या बिल्कुल है लिख लिए आप सब लोगों नहीं है यह लिख लीजे यह इंपोर्टेंट क्वेश्चन था इसलिए मैंने सर से कहा कि सर एक बच्चा पूछ रहा है और सर ने इमिरेट लिए बता दिया यह समझ में आगया न अच्छी तरह है सर यह भी कहले है कि इस टाइक भाब क्वेश्चन जनर्ली नियागा पर हम एक्जाम में यह सोच के नहीं जाएंगे कि बाबजी ने क्या बोला तक कौंसा क्वेश्चन आएगा कौंसा नहीं आएगा क्वेश्यन कोई भी आ सकता है ठीक है यहां पर जोतीशी वाला गेम नहीं हो रहा है तो जो कॉंसेप्ट उसको क्लिर करना अपने को ठीक है चल्ये मैं मिटाव हूँ यह मैंने माइक तो लगाया है यह मैंने माइक तो लगाया है यह मैंने माइक तो लगाया है अब हम आ रहा है बैक टाइटेशन पर जो 6th नंबर का कॉस्चन है कि बैक कोश्च आम माउं अपका लेट रहा है जो दो बार इसको टाइट करना पड़ाया है जो उन्हीं कुछ नहीं कर रहा है कि शुल्ट कर रहा है इस दूसरे उसरे उसने वंतलब होता है टाइटेशन का क्या मतलब होता है गाइटेशन मींस रीच्शन तो आपस में रियक्शन और उसका एमाउं कैल्कुलेट करना कि कि कितना एमाउं नीट पड़ेगी एक दूसरे को आपस में रियक्ट करने के लिए कंप्लीट रियक्शन तो बैक टाइटेशन में देखो है क्या कि कि यहां तक तुमहें लग रहा था यह सिंपल टाइटेशन ताइप से hागे यह मालों को यह माउं ठेक और City के मिलीट की अब क्या होता है कि पूरा पूरा इस इसका बज़ गया लेफ्ट सी पता नहीं कितना है वाउंट कचा अब हमने क्या करा इस एमाउंट की एक अनदर कंपाउंट से रियक्शन करा दी डी से और डी के मिली कोवरेंट हुझे एंडेश वी डेश की टर्म में गिवन ही और मुझसे पॉस्चन होई करा गया परसेंटे प्रीश कर गया नहीं कर गया मुझे वह एमाउंट करना पड़ेगा जो एक्च्वल में एसे या बी से या दोनों से रियक्ट करना है तो वह एमाउंट कैसे कैल्पॉलेट होगा देखो यह तो टोटल अमाउंट ऑफ सी था जो बच गया इमाउंट इसके मिली कोवरेंट ड आप D के बरापर होंगे यानि मैंने अगर इसमें टोटल में से D को माइनस करा तो मैंने लेफ्ट अमाउंट को बेसिकली माइनस कर गया तो मुझे वह एमाउंट पता चलिए यूश्ट अमाउंट जो किससे रियक्ट कर रहा है A से या B से या दोनों से तो अब इसमें आप और जब यह आ जाएगा तो फिर से मेरा question simple titation type से होगी है या नहीं होगी फिर से question simple titation type से होगी है तो अब देखो जो 6 number का question है मैं यहाँ पर level करता हूँ देखो क्या-क्या given है C C चीच given है SCL This is SCL और इसका amount देरका है 100 ml and by 2 आप देखे X is acid required 60 ml and by 2 and by 2 this is and by 2 यह तो आपका SCL है left SCL इसको अनोच की जर्वत हुई 60 ml and by 2 and by 2 और शुरू में देरका है this is 2 gram A calcium carbonate जो actual में SCL से रेक्ट करता है भी इजदा है इंपे होगी मैंने पूरे question में हर चीच को लेबल कर दिया यहां तक समझ में आया पहले तो यह बताऊ आगे बढ़नों फिल्म यहां तक सबको clear है यहां तक clear है अब आप देखिए मैंने क्या करा कि वो C का amount calculate करना चाहरा हूँ जो calcium carbonate से react कर रहा है तो मुझे इस में से इसको minus करना पड़ेगा एक्शन में यह left amount of C के बराबर होगा अब यहां मेरे सामने problem है कि minus कैसे minus करने के लिए 4 सकता था है यहां तो देखो normality same चल देखिए n by 2 चल देखिए यहां होता मालो 1 n करके होता है यहां n by 4 होता तो इस में ध्रवडाने की ज़रुरत नहीं है आप n into v को multiply करके एक digit बना लो that is the milli equivalent तो यहां पर मैंने milli equivalent of SCL use निकालना चाहरा हूँ कैसे निकलेंगे 100 into 1 by 2 minus 60 into 1 by 2 और यह मेरे पास कितने आ जाएंगे 50 minus 30 that is 20 यह पूरे milli equivalent आगे यहां normality different भी होना तो doesn't matter उसे आप के वर multiply कोगे अब इसमें milli equivalent of SCL used में 20 आगे 20 के बाद आपने क्या कराद अब यह किस से react कर जाएंगे milli equivalent of pure calcium carbonate is equal to milli equivalent of SCL used calcium carbonate का N factor क्या होगा salt का मैंने बताया था calcium positive 2 है CO3 2 minus यहां भी divided by 2 होगा 100 is the molecular weight of calcium carbonate divided by 2 50 होगा तो W upon 50 into 1000 is equal to 20 and W is equal to कितना हो रहेगा 1 gram total सा 2 gram तो percentage purity क्या होगी percentage purity 1 by 2 into 100 that is 50% is it clear यह बास समझ में आ गई तो यह दो टाइप के titation याद रखने important है यह ऐसा नहीं कि इसे आप छोड़के चले जाएंगे simple titation and back titation B यहाँ पर impurity लिए होई है B इसका impurity क्योंकि calcium carbonate plus impurity है तो pure compound H calcium carbonate B को मैंने impurity लिए रखाएंगे okay weight is one gram बिद अ 50 into 20 is 1000 50 into 20 is 1000 1000 upon 1000 becomes one gram clear यह लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं फिफ्टी इंटु ट्वंटी वन था हुज है वन था हुज है यह दस ग्राम नहीं है ध्यान से क्यलकुलेट करो थीक है आगे पड़ें कॉस्चन नंबर 7 भी एक बैक टाइटेशन टाइक का ही कॉस्चन है लेकिन उसकी फॉर्म अलग है और फिर आप इनेक्स्पेंग कर दीजिए तक तक मैं थोड़ा वाद खॉलिंसे साफ करते हैं पानी भी पी लिए ठीक है तो मैं गाइस दो मिनट का ब्रेक है मैं तब तक ये क्लीन करें और सारा रहा है ठीक है तो कुछ भी समझे नहीं है कुछ समझ में आ रहा है कि या बाउंसर ही बाउंसर चल रही है पर्द का पिच्छ है आप fout o या देखो इसटाइट के सैश्एंस के अंदर है नो कुछ तो आपको बैसिक अड़ेशन निगहीं पड़ेगी यह आपकी बिल्कुल प्रभी अड़ेस्टैंडिंग नहीं है तो इस्यों होग कि समासर आ रहा हय चलो ठीक है थोड़ी अंडस्टाइंग होनी पड़ी की गाई इस समय पे पूरी फिसिकल केमिस्टी को वापस नहीं पड़ाया जा सकता है ठीक है इतना टाइम नहीं है किन लोग को बांसर हो रहा है बॉस इस सिक्सर लोग वाउसर बेरी गुट सुराइंग समझे की कोशिश करो यार ठीक है और अपने कॉंसेट्ट रिवाइस करते जाना यह वाली जो चीज़े एक्विलेंट हुआ एंट फैक्टर हुआ इन सब चीजों को जाके टाइप्रेशन हुआ इन सब चीजों को एक बार जाके आप बापस पढ़ लीजेगा समझा आ जाएग ठीक है और आपके कॉंसेट्ट अभी बिल्कुल जीरो पर है तो वो यहां पर थोड़ा स्ट्रगल करेंगे वह ले बच्चे इतना बता दीजिए अगर बी इंप्योर हो तो क्या होगा ठीक है तो यह विपिन सर आएंगे तो उनसे वापस पूछ लेते कि बी इंप्योर हो तो क्या होगा चलिए सैंतिनी पॉल को समझ में आ रहा है जीनियोस गुप्ता को समझ में आ रहा है दिशांत सिंग को समझ में आ रहा है सुरात कोली को समझ में आ रहा है बी प्यूर होगा तो क्या होगा चलो बी प्यूर होगा तो क्या होगा यह कर लेता है एक पर्शन आ रहा है कि यह दी बी प्यूर होता तो क्या होता वो जो दो में रियाक्ट कर जाते हैं हाँ तो बी प्यूर होता तो इंप्यूर या प्यूर बी इंप्यूर लिखा है ना इस तो तुम्हाइं पास सारी कंडिशन है दोनों प्योर हैं दोनों से रियक्ट करा दो एक है तो एक से रियक्ट करा दो अब देखिए इसमें जो सेवंध कोश्चन है सेवंध कोश्चन को करते हैं अब तुम्हें टाइटेशन का आइडिया तो लग दिया ना कि टाइटेशन बेसिकली क्या है यह दिदा रियक्शन कम्प्लीट रियक्शन के लिए कितना एमाउन किसका चाहिए है क्या नॉर्मल्टी चाहिए यह सब कैकुलेट कर दो अब इस कोश्चन को मैं सम्झा रहा हूँ मांदो एक बीकर है बीकर में मेरे पास 1.575 ग्रैम किस लाइन अग्जलिक ऐसे जाए और इसका वोल्यूम कितना गिवन है 250 ml गिवन है 250 ml में इसमें से मैंने 10 ml को निकाला अलग से पीपेट से 10 ml को निकाला और 10 ml को 25 ml को निकाला 25 ml को निकाला और 25 ml n by 10 एन एवच की रिक्वार्मेंट हुई इस इस दा प्योर कंपाउं और यहां इंप्योटी नहीं है कोई भी अब आप से पूछा जा रहा है यह वाटर ऑफ किसलेशन क्या हूँ एक डिफरेंट टाइप का क्सेट है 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 टाइटेशन बेस ही लेकिन इसमें एक डिफरेंट टाइप की कैलकुलेशन है देखे जब यह एक अपाउंट है यही पूरा का पूरा क्योंकि इंप्योटी इस तो ही नहीं यह पूरा का पूरा एनवेश से रियक्ट कर रहा हुआ है लेकिन यहां तो मैंने 25 अमेल इसके निका ले ना अगर मुझे 250 अमेल को रियाट कराना होता तो कितने अमांट नह की 250 ml M by 10 की जब रहत होती तो टोटल मिली कोलेंट ओफ एनवेश जो मुझे चाहिए है तोटल मिली कोलेंट ओफ एनवेश जो चाहिए है देट इस 250 ml M by 10 is it clear? यह बात सही है question एक बार और पढ़ दू question यह है 1.575 gram crystalline oxalic acid is dissolved in water and diluted up to 250 ml 25 ml of this solution is completely neutralized with 25 ml N by 10 NUH find out the value of X water of crystallization निकालते है सही है आप देखे इसमें क्या है कि 25 ml को requirement है 25 ml की 250 ml को कितने की requirement होती 250 ml की और यह react कर रहे है crystalline oxalic acid से अब यहाँ मुझे E नहीं पता क्योंकि X unknown है मेरे लिए equivalent weight नहीं पता molecular weight में बता ही नहीं सकता क्योंकि मेरे लिए तो क्या unknown है X तो unknown है तो यहां को हम क्या करेंगे अभी तक हम weight निकालते चले आए अब हम निकाल लेंगे equivalent weight तो हम क्या रखेंगे mille current of जो चीज़ आपस में रेक करेंगे उसके mille current बराबर COH.XH2O is equal to mille current of ennurant or mille current of crystalline oxyric acid weight 1.575 upon E into 1000 is equal to 1 by 10 into 250 यह रख दिया वाने और यह 250 से 4 बार cancer हो गया 6.3 आगया 10 से multiply होगा equivalent weight is 63 equivalent weight 63 हो गया अब यह equivalent weight आया और किसी भी acid का n factor क्या होता है replaceable hydrogen atom कितने हैं 2 है n factor of organic acid is 2 इसको जड़ा रखते हैं इसको कैसे रखा जाएगा देखें 90 is the molecular weight of organic acid plus रख दिया मैंने 18 X divided by 2 कर दिया equivalent weight आगया और यह बराबर कर दिया मैंने 63 के तो X की value जब solve करोगे तो X becomes 2 और यह water of crystallization ली calculation होता है water of crystallization calculate होता है तो basically यह जो titation based मैंने 3 question दिये एक तो simple titation पे एक back titation पे और एक back titation का यूज करते हुए water of crystallization को calculate कर दो इसके अलावा आपको कुछ करना भी नहीं है अगर यह ढंक से आपने कर लिए ढंक से इसको समझ दिया तो आप कोई साभी question कहीं से भी कुछ भी उठाओगे बचना नहीं है कोई भी question some basic concept का question मैंने एक-एक concept के question सारे करा दिया अब इसके बाद कुछ करने की जरुवत नहीं है clear यह basically कहा है देखो बेटा यह 25 ml से 25 ml ता लेकिन मेरे पास volume का total 250 ml 250 ml को तो 25 को 25 की जरुवत है तो 250 को तो 250 की जरुवत होगी तो यह मैंने टोटल मिली कोरेंट आफ है नहींच लिखते हैं यह तो 25 ml के साथ थे 250 के साथ 250 होगा तो यह इसी लिए मैंने 250 ml इसके साथ रियाक्ट करा दिया और यही मिली कोरेंट किसके बराबर होगा है इसके बराबर 250 ml के साथ अब देखिए अब अगला वाले चैप्टर पर आते हैं अगला वाले चैप्टर है हमारा कैमिकल बॉंडिंग का कैमिकल बॉंडिंग के कुछ कॉंसेप्ट बहुत इंपोर्टेंट है एक जो मैंने एर्थ नंबर का कॉश्चन डाला हुआ है एर्थ नंबर का कॉश्चन है बॉंड एंगिल्स पर जिसमें आप अक्सर ग्रवर करते हैं रटने की कोशिश करते हैं रटने से काम नहीं मलेगा वाहां गलती करके आप रट अग्जैलिक एसिड का मॉलिक्लर मास सी ओए ची ओच का और इटीन अग्वाटर का एक्स लिग दिया इसे तो टोटल होंके 90 प्लस 18 एक्स क्लियर कि एस्टिक एसिड नहीं ऑग्जैलिक एसिड है कि आप देखिए इसमें बॉर्ण अंगिल्स पर आते हैं बॉर्ण अंगिल के लिए क्या क्या देखना है लेकिए बॉर्ण अंगिल्स के लिए कभी बॉर्ण अंगिल्स आप देख रहा है फिर्स्टली यू सी दा हाइबर डिजेशन पहला काम हाइबर डिजेशन आपको पता है कि सब्सक्राइबर डिजेशन अगर इस पी है तो उसका लाग्जेस्ट बॉर्ण एंगिल्स हो नहीं होना है देजन वा देजन में मैं मैंटर की उसमें लोन पेर कितने हैं या लोन पेर से रिपल्शन होगा उससे कोई लेन देना नहीं है अगर एस पी है सबसे बड़ा एस पी टूँए है उससे चोटा एस पी थी है तो उससे चोटा पहली चीज तो यह अपने दिमाज में के लिए रखता है दूसी चीज अगर हाइबर डिजेशन सेम अले है देन वी अप्लाई तब यह सी पी आर केरत थोरी बेलें शैन एलेक्ता uplift on doأर पेर को रटे करते हैं बॉन पयर फिरल नौन पयर को तो हम मर्यें अपी त लेकिन होता नहीं होता है वो बीस इप्यार थोरी देश एन एक लोन प्यार सेम टाइप की कंडिशन आगे एक ही लोन प्यार है दोनों का है ब्रदाइशन भी सेम है और बॉन एंगिल मुझे कंप्यार करते हैं बैसीकली यह बाँन अगेल गजय गाम होगा 1.05. Eric कार्वां एउन इसको को करें की कोशिश करूंगी लेकिन यह वे छी और एटी और दोनाने की कोशिश कर रही लेकिन वी से धीर ठी़री क्या करती है कि लोन प्यार गोन प्यार बाट एंगड करें I लोन पेर, बॉन पेर रिपल्शन इस टोंगर देंदा, बॉन पेर, बॉन पेर रिपल्शन, जिसकी वज़े से अल्टीमेटली बॉन एंगिल कम हो जाएगा, इसलिए इसका बॉन एंगिल बंजी रोस से अब लिए इसलिए, यहां तक बात समझ मैं आई, अब कॉश्चन यह है कि यहां भी रिपल्शन हो रहा होगा, यहां भी बॉन एंगिल कम होगा, मुझे इन दोनों का बॉन एंगिल कमपेर कर, जब भी हाइबडाइशन से हो, पहली लाइन में यह बार बार बोलना हो, जब भी हाइबड करना है, अधरवाइज तो हाइबडाइशन से पता ही चल जाएगा, कि SP वाले का सबसे ज्यादा, फिर SP2 और फिर SP3, यह दोनों बहुत हार SP3, हैंट पम देखा है, तुमने एक ठोरी होती है, हैंट पम का हैंडल होता है, हैंडल को दूर्स से पकड़के चलाओ, अराम से च ज्यादा प्रेशर लगाना पड़े, हैंडल को जितना उसके ओरीजिन पर जाते जाओगे, उतना मुश्किल से चलना शुरू होगा, जितना दूर से पकड़ोगे, उतना आराम से चलना, ठीक है, बिल्कुल सेब चीज यह होती है, कि यहां पर मैंने हैंड पम लगा, यह इ कि इस साइड में होगे उसे दवाना खाला है, और जितने कीश तरक मिरे кाल मुश्किल हो जागा, और मुश्किल से धियान रहरे, कि जितने सरावोणीं के सरॉडाम की तरफ एलेक्टरान उसको प्रेश करना असाल problema उसका कड़ा है, जितने िम्राश पर मुश्किल से प्रे गर आपडर के लिडेख्टोनों कम कैसे पता करें तो इलेक्टोनों में इल्क्तो नीगेटिविटी देख। नाइट्रोजन इस नगेटिविटीं एन हाइड्रोजन, इस तरफ जाएगा? अब देखो इससे दमाना असान हो जाएगा नहीं हो जाएगा क्योंकि ये एक्ट्रॉन किदर जिच गए सुरांडिंग एटम की तरफ आगा है सीधे अंसर दरों के लिश्टी का गोण एंगे लिश्टी से बढ़ा अब डाउन दा गुरूप जाएगे पीएश्टी में जाए यह कि सेंट्रल एक्ट्रॉन की एलेक्ट्रो निगेटिविटी कम होने का मतलब एलेक्ट्रॉन मूव तो वर्स ता सराउंडिंग एटम तो इसे प्रेस करना क्या हो जाएगा असान हो जाएगा तो बॉन इंगिल क्या होता जाएगा कोई एक्सेप्शन निए डाउन दा तो उसे प्रेस क्या हो गया असान हो गया और इसका आंसर क्या था इसका आंसर था कि अब पहला ऑप्शन इसमें आप से पूचा गया था कि विचित इन्करेक्ट अबाउग बोने इसका टी का इनसरी का प्याशती से जाधा होता है ये भी समझ में आ गया फॉर्थ ऑप्शन था एनस्टी का वाटर से लागा होता है ये भी बैसिकली वाटर में दो लोन के रहोत यहां पर यहां पर एक चीज वर्क कर रही है और एक ही रिपल्शन था तो बेसिकली यहां दो रिपल्शन को कम करने की कोशिश कर रहे है इसलिए वाटर का बॉर्ण एंगिल 10455 डिग्री इससे भी कम होता है क्योंकि दो चीज है तो यह भी आपका सही हो गया इन्करेक्ट पुछा गया है एक एक एक्जाम्पिल दे रखा है पी एक और इंपोर्टेंट कॉंसेट्ट दा पीएफ्टी और दे रखा है इसमें एक लोंपियर इसमें आप देखिए देखकर क्या लग रहा है कि यह फ्लूरीं की साइड में और हो जाएंगे बोलीं किया हो जानी चाहिए egy कंग जाना चाहिए तो यह साहिव üç प्टी से ज्यादा होगा यह सही औक जेखels लेकिन गलत आप्शन उफ्जेशन होता है बेसीकलि करेकम एक औरocy crunchicon और एक सभाट जूर। और center atom पर vacant d-orbital हो then it forms the backbonding ये नाम सुना है backbonding का reverse bonding और backbonding reverse bonding and backbonding का नाम सुना है तो reverse bonding और backbonding कब होती है जब central atom पर vacant orbital होना चाहिए d-orbital हो या p-orbital हो और surrounding atom पर लोल पर है तो ये backbonding हो due to the backbonding जो इलेक्ट्रोन क्लाउट की डारेक्शन है तुवर्ड्स सेंटरल अटम होने की वज़े से इस लोर्पेयर को इसे प्रेस करना क्या हो जाता है मुश्केल और इसी लिए इसका बॉर्ड एंगिल किसे बढ़ जाता है एनफ थी से बढ़ जाता है और इस इस दा रॉंग ऑप्शन एनफ टी का बॉर्ड एंगिल पी एफ टी से जादा दे रखा जब की कम तो बॉर्ड एंगिल को अगर हम नर्स शेल में ले तो सबसे पहले हम हाइबर आजिशन देखेंगे दूसरा हम यह देखेंगे की हाइबरे इसन से में तो इलेक्त्रोन कि दढ़ एं टूबर्ड शरामड इंटम है या टूबर्ड सेॉर्ण से तरौनरण जाटेंग जाते हैं कि घहां से देख लो इलेक्तो नीगेटिविटी के यह दाप से उत्रां bond angle क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा, और third एक point, last point देखेंगे, back bonding का, अगर back bonding है, तो electron cloud की direction towards central atom हो जाती है, और उसका bond angle बढ़ दो, clear, तो ये हमारा bond angle का concept हो गया, अगला ninth वाला दे रखा है, which molecule oblique ions are most paramagnetic, most paramagnetic का, देखो, इसमें तुम लोग क्या गरवड करते हो, की 10 electron का concept, V2 में 10 electron है, सब बच्चे, पुछा है, back bonding का concept थोड़ा quickly cover किया जा सकता है क्या, क्या time लोगिए उसको कफी, back bonding बस यही है कि यहां पर surrounding atom पर lone pair हो, और central atom पर आपका क्या प्रिजेंट हो, vacant d-orbiter हो, तो electron shift हो जाएगा, back में, और bond बन जाएगा, और electron की direction कि तर हो जाएगी, towards more electron negative, towards central atom. Guys, अब आप लोग सोचते होगे कि आपको क्यों physics और chemistry पढ़ाई जाती है, जब आपको है न, doctor का काम करना है, तो इसमें सारी चीज़ यह है कि human body के अंदर जो सारी चीज़े चल रही है न, आपको यह chemical reactions ही है, तो इनकी understanding बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपका MBBS में एक chapter भी होगा, biochemistry नाम से, जिसमें यह सारी चीज़े आपको पढ़ाई जाएगी, तो इस वज़े से important होता है, ठीक है? सार, आपको question कहा मिलेगा? question सारे, telegram पर है, video के description में जाके देख लीज़े, आपको PDF मिल जाएगा इस वाले paper, चलिए सर, अगले पर आता है, 9th question में, basically क्या है, कि आपको configuration बहुत properly यूज करना है, bond order निकालते हैं, जो इसमें bond order हमें निकालना होता है, paramagnetic character, bond energy, और bond length, इन सब के answer करने होता है, तो आपनों गलत configuration यूज कर लेते हैं, इसलिए घरबड होती है, अगर diatomic molecule में, if diatomic molecule, बहुत सारे electron मिला कर, diatomic molecule contains 14 electron और less than 14 electron, then following configuration is used, जो मैं अब लिखने जा रहा हूँ, इसमें दो question back to back जे रखे हैं, दोनों इसी जा कबर होंगें, following configuration is used, और इस पे आदा ही है, जर्णली question, sigma 1s, जो star लगा रहा हूँ, वो anti-bonding है, sigma star 1s, sigma 2s, sigma star 2s, pi 2px, pi 2py, यह तो आप यूज करेंगे 40 electron के लिए, और इस, if diatomic molecule contains more than 14 electrons, then sigma 1s, sigma star 1s, sigma 2s, sigma star 2s, इस में बीच में एक चीज रहेंगे बिटा, sigma 2px, जैड हो रहेगा, उसको बहुत क्लीन कर दें सर उदर से, नहीं तो confusion हो जाएगा, उसको क्लीन करके थोड़ा आगी पैलता है, यहां पर और यहां पर डिफ्रेंश है यह पाइट टूपी एक स्पाइट टूपी वाई और इसके बाद एक खैस सिग्मा टूपी जैडो फिर यह एल्थी बार्निंग वाले शुरू हुए बैसिकली जब भी 14 एलेक्टॉन या उससे कम होगे तो इस फिए पहले पाई आएंगे फिर सिग्मा दोनों थियोरी यह कहती है कि ट्रिपल वान बनेगा ट्रिपल वान में एक सिग्मा दो पाई होंगे लेकिन इस थियोरी के अपर पहले दो पाई और एक सिग्मा होते हैं इसमें पहले एक सिग्मा फिर दो पाई मैशियोरी फिर दो उससे हैं इसरही Goddess होने की वज़े से यया पाइब होने की वज़े से मॉलीक्रण की एक्जिस्टेंस नहीं आफ इक और आता है आपके पैरा मीओनेटिक मीडिक और डार मीओनेटिक करेक्टर और आक मसनें कई द्रमीर इसके । यहीं वाले प्यारों वी टू मोलक्रॣ मैं टोने को न्मब्र 10 है तोटल एलेक्ट्रॉन का नंबर 10 है, तो 10 एलेक्ट्रॉन को मुझे फिल करना है, और मान दो बाइचांस मैंने गलत तरीके से यूज कर लिया, क्योंकि ये तो 14 से ज्यादा के लिए, यहाँ पर मैंने 10 एलेक्ट्रॉन, 2, 2, 4, एक और मैं दो एलेक्ट्रॉन, 6, 8, 10, और इसको मैंने यूज करा, 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 1, 1, 10, दोनों का डिफरेंस आपको समझ में आ रहा हो, अगर मैंने इसके अक्वर्डिंग आंसर कर दिया, तो it has no unpaired एलेक्ट्रॉन, and it is diamagnetic in nature, और काइदेमी की आंसर मेरा गलत हो गया, सही आंसर क्या होता, it has two unpaired electron, two unpaired electron का मतलब most paramagnetic, 2 से ज़्यादा आई नहीं सकते, आप से question करा गया है, कि which molecule of ions are most paramagnetic, तो most paramagnetic कौन से होंगे, जो greatest number of unpaired electron, B2H, two unpaired electron, क्योंकि उसमें configuration आपको कौन सा use होगा, first one, is it clear, बस तो ये दो configuration आपको ध्यान रगने है, और इसी के according आपको चलना है, paramagnetic, diamagnetic, इसी के according निकालने, एक case और होता है, CO का, बहुत important case है, और ये especially ध्यान रगखो, especially ध्यान रगखो, bond order निकालने के लिए formula कोड़ो, क्या होता है, bond order is equal to half, number of bonding electron minus number of anti-bonding electron कर दे, चाहिए, अब, O2 से मैंने O2 plus मनाया, T ले रहा हूँ, इसमें अंगरा question भी cover हो रहा है, N2 plus मनाया, CO से CO plus मनाया, ठीक है, यहां पर O2 से O2 plus, N2 से N2 plus एक electron निकला, CO से CO plus एक electron निकला, आप से पूछा है, इसके bond length में क्या effect आएगा, आपको एक चीज़ पता होगी, कि higher is the bond order, lesser will be its bond length, क्योंकि bond order 1 का मतला single bond, 2 का मतला double bond, 3 का मतला triple bond bond length, triple bond तक क्या होती है, decrease होती है, तो higher is the bond order, lesser will be its bond length, तो यहां पर, लेकिन सब में एक-एक electron निकल रहा है, क्या सबकी bond length decrease हो जाएगी, या सबकी bond length increase हो जाएगी, नहीं, यहां यह सबसे ज़्यादा important होगा, इसको समझ लिए, यह anti bonding electron है, यह bonding electron है, electron निकल कहां से रहा है, configuration लिखना पड़ेगा, electron अगर anti bonding से निकल रहा है, तो सीधे bond order बढ़ेगा, bond order बढ़ेगा, तो bond length कम हो, जैसे O2 से O2 प्लस बनने में यहां तक electron आ जाएगे, मैं एक example बताई दे रहा हूँ, यह आ जाएगे यहां से निकला, इससे anti bonding से निकला, इसका bond order 2 होता है, और यह bond order 2.5, bond length क्या करती है, decrease कर जाएगे, clear, यह बात समझ में आ गई, अगला पार्ट क्या है, कि N2 वाला है, N2 से N2 प्लस बना, यहां पर 4 है, देखो, यह 2, यह 2, इसमें electron यहां से निकलेगा, 2PZ से, 2PZ से निकला, इससे का bonding orbital यहां से निकला, अब पहले एको bond order 3 था, 10 माइनस 4 आ रहा था, अब आएगा 9 माइनस 5, 9 माइनस 4, 5 बाइ 2, that is 2.5, तो 2.5, क्या भी इसका 3 था, इसका 2.5, electron यहां पर bonding orbital से निकला, bond length increase कर दे, और यह केस आपको especially ध्यान रखना है, CO also has 14 electron, लेकिन इसमें electron CO plus में anti-bonding से निकलता है, this is the special case, याद कर लो, sigma star 2s से इसमें electron निकलता है, और जब इससे निकलता है, तो आप देखें पहले यह 10 थे, 10 माइनस 4, 3 था, अब 10 माइनस 3, 3.5 हो गया, 3.5 is the highest bond order, जितने भी molecule है, इससे ज्यादा bond order possible नहीं है, तो यह 3 से 3.5 bond length के अदर गई, decrease कर, तो यह बहुत important होता है, के वाल इससे मतलब नहीं होता है, कि एक electron निकल गया, इससे मतलब होता है, कि electron कहां से निकला, bonding से निकला या anti-bonding से निकला, यह मैंने cover कर दिया, 9th and 10th both questions are covered, both questions are covered, अब आते हैं 11th question पर, 11th question dipole moment based है, dipole moment आप से पूछा गया है, दो टाइप के dipole moment होता है, एक तो तो तुम लोग calculate करते रहते हैं, mu is equal to e into d लगा कर, एक actual में क्या होता है, वो dipole moment हमें देखना होता, यह सब को clear हो गया है, न? यह सब को clear, यह cable diatomic molecule के लिए है, CO2 के लिए नहीं होगा, it is applicable for diatomic molecule only, तुम लड़की है, यह लड़की है, यह लड़का मुझे बता ने, CO2 को कैसे फिल करेंगे, तुम ने बता दिया, भूड़की है न? its applicable for diatomic molecule, different element of CO 2 हो तो गया था, टोटल electron को count कर लो तो वह सियों का जैसे केस हुआ था वैसी हुगा देखें अब्जब डाइप और मुमेंट और थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट क्या है यह भी एक इंपोर्टेंट कॉस्चन मैंने डाला था जो तुम्होंने नहीं देखा होगा और आ सकता है कर देखें होता क्या है जो डाइपोल मुमेंट हम लोग कैल्पुलेट करते हैं वो 60 डिफरेंगे और तो पोजीशन को तो नहीं हो गया ज्यादा तो नहीं हो गया या उतना का उतना यह यह देखना बहुत इंपोर्टेंट बेसिकली क्या होता है बैक्टर तुम लोगों ने प्रावगा अगर बॉन एंगल कम हो रहा है तो वैल्यू बढ़ जाएगी डा अगर बढ़ गया तो यहां मुझे केवल यह देखना है कि डाइपोल बॉन एंगल का क्या होता है जो छोटी का डाइपोल मुमेंट है और 60 डिफरी कंसिडर करते हुए कैल्पुलेट हुए है और इंट्रा मॉलिक्ला हाइडोजन मॉद्लिंग क्रियेट होता है और इंट्र इसमें क्या होगा कि म्यू थेटिकल और म्यू अब्जर्ब लिखू में तो म्यू अब्जर्ब इस ग्रेटर देन म्यू थेटिकल क्योंकि इसका बॉन एंगल कम हुआ द्यू प्रिजेंस ओफ इंट्रा मॉलिकुलर हाइडोजन मॉनिंग इंट्रा मॉलिकुलर हाइडोजन बॉनिंग की वज़े से इसका डाइप और मॉमेंट होगा वो किससे बढ़ जाएगा थोटिकल से इंक्रीज कर जाएगा दूसरे वाले केस में क्या हो रहा है कि इसके चारोत्राफ इलेक्ट्रों क्लाउड है यह एक दूसरे को रिपल कर और रिपल्शन की वज़े से क्या होगा बाइंगल बढ़ेगा तो क्या होगा अब्ज़र्ट डाइप लुमेंट कम हो जाएगा थोटिकल डाइप क्लिया और CS3 के केस में क्या होगा कि नो रिपल्शन नो अट्रेक्शन बाइंगल रिमेंज 60 डिगरी तो यहां पर व्यू थोटिकल इस इकल टू म्यू अब्ज़र्ट होगा यह तीनों कंडिशन मैंने आपको बदा पूछा गया था कि इन विच केस अब्ज़र्ट और भी मुम्मेंट में आपको और ध्यान रखना है कि अप्ज़र्ट डाइपोल मुम्मेंट अलग होते हैं थोटिकल अलग होते हैं थोटिकल तो ओड़्थों पर 60 डी अंगेल मेटा पर 120 एंग परा पर 180 डीडीड इंगेल इस दिर इंग भी तो अब आपका जो शूरू हो तो शुरू हो रहा है एक्लूब्रियम के questions है कुछ important questions है एक्लूप में 12 number का question है effect of heat है basically basically यह क्या है effect of heat है हम नहीं यह कहते हैं कि अगर मैंने water heat करा pH पर क्या effect आएगा बताओ pH तुम लोग रटे रहते हो 7 होती है 7 किसके लिए होती है neutral water के लिए लेकिन basically तुमनों को एक चीज़ भूल जाते हो यह होती है 25 degree centigrade temperature का क्या effect आता है pH पर, POH पर HIN पर, OH पर क्या effect है neutrality पर, acidic nature पर, basic nature पर क्या effect आता है तो, होता क्या है कि water, effect of heat बता रहा हूं मैं है न, बहुत ध्यान से समझने की जरुद है water को जब dissociate करोगे तो, it gave HIN and OH water, water कितना भी dissociate हो, कितना भी हो, it always give equal HIN and OH solution neutral कब होता है, जब HIN और OH बरापन, solution acidic कब होता है, जब HIN, OH से greater, और solution alkaline कब होता है, जब HIN से greater, water कितना भी dissociate हो, equal number के HIN और OH हो चाहते है, basically येखो होता कि है, 25 degree centigrade और, ये dissociate होकर 10 की power minus 7 और 10 की power minus 7 होता है, pH HIN से निकलेगी, इसलिए PS7 होती है, दोनों का multiplication kW होता है 10 की power minus 14, जो हमनों पढ़ते है केवल 25 degree centigrade, only at 25 degree centigrade, अब मैंने इसको heat कर दिया, heat करने से क्या होगा, water का dissociation इंतीश करेगा, ज्यादा dissociate होगा, ज्यादा dissociate होगा, मालो मैंने 90 degree centigrade कर लिया, for example, और यह कौन किया 10 की आप माइनस 6, तो ओच आयन भी तो 10 की आप माइनस 6 ही आएंगे, आएंगे नी आएंगे, और इसकी pH 90 degree centigrade पर क्या हो रहेगी, pH is 6, पोह भी क्या हो रहेगी 6, अब के डावलों इस 10 की पावाव माइनस 10, लेकिन solution PS6 होने से कोई acidic थोड़ी न हो गया, water तो neutrally रहेगा, तो 90 degree centigrade पर भी water neutral है, लेकिन उसकी pH क्या कर गए, decrease कर गए, बेसिकली जो barrier है ना, जो 7 वाला barrier है, 7 वाला barrier 25 degree centigrade पर neutral solution को represent कर रहे, 7 से नीचे वाले acidic होंगे, 7 से उपर वाले alkaline होंगे, लेकिन 90 degree centigrade पर ये barrier 6 पर है, अब 6 वाला neutral है, मैंने एक question कर दिया, कि 90 degree centigrade पर एक solution की PS6.5, एक solution जिसकी PS6.5 है, what is the nature of this solution, तो आप एकदम बोल दोगे acidic, this is the wrong thing, अब आपको barrier देखना है, barrier आपका कहा सरक क्या आ गया, 6 पर आ गया, 6 से उपर वाले सारे क्या होंगे, alkaline होंगे, 6.5 वाला क्या आ जाएगा, alkaline होंगे, 6.5 इजदा alkaline, अब देखिए क्या हुआ, इसके option पड़ते हैं, पोह यह बात समझ में आगे न, neutral solution रहेगा, पोह भी decrease कर जाएगी, पोह भी decrease करेगी, क्यावल बढ़ जाएगा, यह 10 किया माइनस 14 था, यह 10 कि पावर माइनस 12 हो जाएगा, पोह of water is 7, if water is heated at 350 Kelvin, around 80, which of the following statements should be true, पोह will decrease, true हो गया, पहल हो गया, पोह will increase, गलत हो गया, पोह will remain 7, यह भी गलत हो गया, concentration of HIN will increase, बट that of OHIN will decrease, यह गलत हो गया, HIN increase कर रहे हैं, no doubt, लेकिन OHIN भी increase कर रहे हैं, decrease नहीं कर रहे हैं, तो इसमें आपका 12 वाला question यह solve हो, अग्ला जो 13 number का question है, 13 number के question में मैंने एक बड़ा trick दी थी, और trick क्या दी थी, मेरे lecture में, video lecture अब बहुतों नहीं नहीं देने हैं, लेकिन एक trick दिवान दको, कि अगर, equal volumes, अगर हमने equal volumes दो solution ऐसे ले लिये, इसकी pH 4 and pH 6 ले लिया, pH 3 and pH 5 ले लिया, एक pH, मालो 3.8, अब यह 5.6 ले लिया, दो solution ऐसे mix करे, उनके equal volume जिसकी pH less than 7, less than 70, तो ऐसे case में आपको calculation करने की जरुवत नहीं होती है, इसका answer हमेशा आता है, lower pH में 0.3 को plus कर, calculate करोगे वो ही आएगा, यहाँ पर सीधे answer करने हाए 4.3, इसका answer 3.3, इसका answer 4.1, calculate करते रहोगा, आधा विटता लग जए, वाह इतना time नहीं है आपके पार, फड़ा फड़ा नहीं, यहाँ मैंने मिलाया pH 1 and 2, दोनों 50 ml, 50 ml को मिलाया, 1.3 के असपास आजाएगे, तो 1.26 is the right answer, इसी तरीके से एक कॉर मैं तुम्हें बताता हूँ, कि अगर मान लो, तो यहाँ पर याद कर लो, कि लोगर pH में 0.3 को plus करना है, जो छोटी वाली pH है, उसमें 0.3 को आपको plus करना है, तो यह 4 में 4.3, ती में 3.3, 3.8 में 0.3, 4.1, अगर मैंने equal volumes, मिला दिये ऐसे दो solution, जिसकी pH greater than 7 है, यह यह अगर ही solution के लिए दिये हैं, 12.3, तो इसका आंसर हमेशा आता है, higher pH में से 0.3 को माइनस करो, higher pH में से 0.3 को माइनस करो, यह आपका क्या जाएगा, 12.7, 12.4, 12, this is the right answer, खत्र, खत्र, तो ऐसे टाइप के question, फड़ा फड़ा आपके ऐसी solve होते हैं, अगला देखो एक बहुत important concept of करने जा रहा हूँ, यह समझ आ गया, समझ नहीं आया, ओ अच्छा, good, good, पेटा इसमें तुमें टाइम ही नहीं लगना, दो equal volume मिला है, अगर कोई acidic solution है, तो answer lower pH में 0.3 को plus कर दो, उन्हों solve करोगे यही answer है, और अगर मैंने दो basic solution मिला है, equal volume, तो उसमें higher pH में से 0.3 को minus कर दो, अब एक acid और एक base मिला होगे, तो उसको solve करना पड़ेगा, वही तरीका जो मैंने mixed solution की normality निकालो, nature of solution देखो, अगर acidic है तो h.i.n. बन जाएंगे, और अगर basic है तो वह h.i.n. बन जाएंगे, उसका pH निकाल सकते हैं, इसमें कुछ करना ही नहीं है आपके, अगला देखते हैं, अगले में जो गरबड करते हो, वो मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ, आप से कहा गया, अगर एक विट गाइड पस्ट, अगर गाइड पस्ट, अगर गाइड पस्ट, अगर गाइड पस्ट, कि वो में मुआर इज हूँ, एक पस्ट, आपके, आप। गाइड यह का लाइड पस्सट, आप।, आपके, आपके, अगर शलबेड, अपके, झाल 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 हाँ आप देखो यह 14 वाले कॉस्चिन है 14 कॉस्चिन बहुत इंपॉर्टेंट है विचेज इसको देखना दिहां से यह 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 है सॉर्टी भी आ जाएगी होलायफ से बेसिकली अगर हम इन सौर्ट को देखें तो यह सौर्ट किस से मिलके बना हुआ है करें विट वेस से एंडी स्टॉंग एसे वीक वेस स्टॉंग एसे वीक वेस स्टॉंग एसे डेख लिवाद में आता है यह सारे एक यवी टाइप में स्वाट है औंक्ड असीम उसकी हाईटॉलिसिस उतनी मुश्किल से होगी और उतनी कम सॉलिबिलटी अतनी कम सॉलिबिलटी और ये क्यों होता बेसिकली क्या होता है कि इसका जो KH होता है वो KW upon KB होता है KW is the ionic product of water, KB is the ionization constant for base और मैंने ये एक दिन और लिखी है शायद इसमें, मैंने ये लिखा है कि मान लेते हैं सारे weak base का ionization same यानि KB की value same, तो सबका KS same आजाना चाहिए तर नहीं बेसिकली यहां पर copper plus 2 है, sulphate 2 minus है इसका जो KH आएगा, वो KH KW का square होगे 10 की पार माइनस 14 का square का मतलब KH तो बहुत कम हो गया KH तो बहुत कम हो गया और यहां पर KH जो आएगा जितना charge, A and plus 3 है KW का cube upon KPU यह क्या show कर रहा है, यह यह show कर रहा है कि hydrolysis लगतार degree हो रहे है जितना कम KH, उतनी कम hydrolysis तो कौन सा hydrolysis जादा से जादा होगा, that is NH4Cl और अगर आपसे question यह कर लिया जाए कि कौन सा most soluble होगा तो NH4Cl is the most soluble और ALCl3 is the least soluble तो कहीं पर भी किसी भी salt में charge को देखना होगा आप solubility का answer भी इसमें कर सकते हैं अगला question है, pH of, यह बात clear हो गई ही सबको, फिर से बताना है pH में normality लेते हैं pH में normality लेते हैं, normality अगर acid होगा, तो वो h i n मनेंगे base होगा तो वो h i n लेंगे okay, यह बात समझ में आ गई इससे सारी solubility, नहीं तो सारी गरबड करते रहते हो solubility, charge पर depend करेगी hydrolysis, charge पर depend करेगी, जितना ज़्यादा charge, उतनी कम hydrolysis, कम solubility अगले वाले में 15 question है, pH of 10 की पाउर minus 6m, acidic acid, इसकी pH बता नहीं है k given है, 1.8 into 10 की पाउर minus 5 देखो, basically क्या होता है, कि जैसे हम थी acid देखते हैं, वोस्ट वाल dilution लोग लगा देखते हैं, और H positive iron का formula यह लगा देते है, under root k into c, और जैसे तुमने k into c लगाया, तो under root 1.8 into 10 की पाउर minus 5 into 10 की पाउर minus 6, और यह 4.24 into 10 की पाउर minus 6, और pH आपकी निकल के आ गई, 6 minus log 4.24, रखता हो ना, minus log है जायन, तो यह बहुआ डारेक्ट कर दिया, 6 और इसका 0.655.35, basically question यह उटता है कि क्या यह pH possible है, अगर 10 की पाउर minus 6 mscr होता तो pH 6 आती, आती नहीं आती, इसकी स्टोंग एसे होता तो, अगर 10 गया माइनस 6 mscr होता तो pH 6 आती और इसकी वेने pH निका लिए तो 5.35 आ गई, यह pH तो scl की pH से भी कम आ गई, pH कम होने का मतलब क्या होता है, more acidic, क्या यह scl से ज्यादा acidic हो सकता है, नहीं, क्योंकि यह तो weak acid है, तो इसका मतलब मैंने कहीं गरगर कर दी और यह आपको solution किता लगता है, अब हमें condition पता होनी चाहिए कि हमें यह formula यूज करना है, यह थोड़ी ना कि हर जागे तुमने formula लगा दिया, तो basically यह formula यूज कप करा जाता है, आपको check करना पड़ता है, c upon k को, यह trick है, c upon k को check करो, अगर यह equal or greater than 100 लगेगा, otherwise नहीं लगेगा, यहाँ पर check करो, 10 की रख को 1.8 into 10, minus 5 रख को less than 1, less than 1 में यह formula applicable नहीं है, less than 1 का मतलब कि यह very dilute solution है, और यहाँ alpha को हम neglect नहीं कर सकते, क्योंकि on dilution, degree of ionization increase, तो यहाँ पर यह less than 1 आगे, less than 1 आगे तो आप रखें क्या, तो यह मैंने सारा solve कर रख था है, अगर इफ c upon k is less than 1, alpha 1.9, 1 to 10, alpha 1.7, यह मेरा calculated है, यह तुम्हें पर्शान नहीं बना है, यहाँ रख लो, alpha 1.5, अगर c upon k 100 से जाह सीदे, यह formula लगाओ, अंसर अगे, लेकिन c upon k, अगर less than 1 है, तो alpha 0.9 रख 2, 1 to 10 है, तो alpha 0.7 रख 2, 11 to 100 है, alpha 0.5 रख 2, है, अब इस में आपने less than 1 आया, alpha 0.1 रख यह तो pH is 7 minus log 9, 7 minus 0.954, 6.046, now it is more than 6, in between 6 and 7, this is the right answer. यह आंसर गलत हो गया, 5.35 तो ऐसी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि 6 से कंथो नहीं आ जाएगी, इसलिए आपको formula का condition पता होनी चाहिए, otherwise तो सारा गलत हो जाएगा, और वहाँ पर वो सारे option होंगे, जितना भी गलत आप सोच सकते हैं, आप देखें, इसमें जो मैंने पहले ही option दिया था, 5.37 दिया था, और दूसरा option था, in between 6 and 7, this is the right option. 16 वाला question basically क्या है, 16 वाले question में आपको दे रखा है, buffer solution की formation, इसको हम कैसे करते हैं, यह not down कर लिया अपने, हो गया, less than 1 इस तरीके से हैंना भीटा, c 10 की पावर minus 6 है, k 1.8 इंट 10 की पावर minus 5 रखो जराई से less than 1 आगे, c अपन k की वाल्यू. हटाँ, हटाँ, हाँ, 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 थिल्ल्यू बज्ल्स一ा… हाँ… हाँ, हाँ, अब देखिए इसमें अगला जो कोश्चन है एसेटिक एसेट ले लिया और एनिवेंच ले लिया यह गिवन है शिक्स्टी एवल वन है अब तुम लोग क्या करते हो कि एसेट की अलग से प्येश निकाल दी एनिवेंच की अलग से और दोनों को मिला दिया ऐसे इतनी ही होता है आपस नहीं कर जारे हैं और रिजल्टेंट क्या पन रहा है वह मेंटर करें तो यहां बेसिकली बहुत बढ़िया पॉस्चन है इसे बफर सलूशन बन जाएगा जो तुम सोच भी नहीं सकते हैं यहां पर शुरू में यह 0-0 होगा इसके बाद this is the limiting reagent 20 ml बन है और limiting reagent है तो यह पूरा खतम यह बन गया 20 ml बन है बागी पाणी यह 0 यह बन गया 40 ml बन है अब मेरे पाँ resultant solution में acidic acid और sodium acetate है और क्या यह acidic buffer solution नहीं बन गया acidic buffer solution यही तो होता है weak acid and it's salt with strong base acidic acid plus sodium acetate तो जब यह buffer solution बन गया तो अब मुझे अगर pH निकालनी है तो buffer solution का formula लगाना पड़ेगा नहीं लगाना पड़ेगा तो यहां पर pH is equal to क्या होगा बफर का formula को बढ़ो वीक acid का pH is equal to pk plus log salt upon acid यह होगे और buffer solution में एक और दिहान रखो बहुत important tea concentration की जगह पर क्या रखते हैं concentration की जगह पर रखा जाता है मिली मोल्स डिरेक्ट रख दो क्योंकि यह ratio है total volume cancel होगा and what is the मिली मोल्स? मिली मोल्स होते है molarity into volume in ml molarity into volume in ml तो यह मेरे पास आजाएगा minus log 1.8 into 10 minus 5 plus log salt हो गया 20 into 1 upon 40 into 1 अब यह मैं solve कर दे रहा हूँ log 1.8 होता है 0.25 यह पूरा 4.75 और minus log 2 आजाएगा minus 0.3 आजाएगा 4.45 प्येच का यह answer और यह alternate given है 4.45 clear guys मिली मोल्स means molarity into volume in ml log की value given होंगी exam के paper clear clear अगला देखो अगला अलग concept है की solubility को आपको कैसे decide करना पड़ता है solubility कब कम और ज्यादा होगी इसको जला देखो और इसका question आजी जाता है कि कि solvent में solubility ज्यादा होगी कि solvent में solubility कम होगी 17 question में plus SO4 2 minus होता है x, x इसकी solventivity अब मैं जब KSP लिखूंगा KSP of lead sulfate is equal to x into x लिखूंगा lead iron into sulfate x square इसका formula हो जाएगा बहुत बड़ी है x square इसका formula हो जाएगा अब यहां पर क्या condition आ सकती है देखो solubility कैसे change होती है और इसको समझने की जरुवत है note down बाद में उतर आएगा इसको समझने की जरुवत है basically solubility यह जो formula लगाके हम calculate करने जा रहे है यह solubility in pure water this is solubility in pure water अब क्या करा मैंने कि कुछ चीज़े ऐसी डाल दी जिसमें common iron थे either this or this मेरे पास sulphate iron थे और इसमें मैंने x dash or plus कर दिया ठीक है यहाँ पर x dash or plus कर दिया यह अब इसमें इन दोनों का multiplication तो यह constant है अगर मैंने एक चीज़ को बढ़ाया due to the common iron दूसी चीज़ कम हो जाएगी नहीं हो जाएगी तो कि दोनों का multiplication तो constant है तो सीधे answer होगा आपका की presence of common iron solubility of salt decrease आप से पूछा क्या minimum solubility तो common iron की presence जो भी common iron का concept होगा उसकी वज़े से minimum solubility दूसी चीज़ सोचो यह बात समझ में आ गई अगर मान लो मैं यहाँ पर plus की जाएगा minus कर दो तो यह के पार्ट बढ़ जाएगे भी बढ़ जाएगा minus का common iron common iron से बढ़ता है और solubility क्या होती है कम होती है एक ionic product बढ़ता है दूसरा ionic product क्या हो जाएगा कम हो जाएगा solubility कम हो जाएगी बढ़ने का तरीका केवल एक ही है solubility का कि कि किसी को minus कर दो जैसे इसे मैंने minus कर दो यह इसको minus कर देता है वह केवल एक ही solvent और वह solvent है NH4OH याद कर लो NH4OH में जैसी हम किसी salt को डालते है तो cation of salt firm complexes with NH4OH cation consume होना शुरू होता है दूसरा पार्ट बढ़ जाता है and solubility becomes more than the pure water अब basically दो तीन point note करना चाहो तो note कर सकते हो pure water में solubility मैं बोलता जा रहा हूँ उसे तुम note करना चाहो note कर लो solubility pure water में एक normal होती है common iron की presence में solubility कम होती है मालो धेर सारे alternate common iron के तो याद रखो जैसे common iron concentration बढ़ती जाएगी solubility further decrease करेगी केवल common iron की concentration पर ध्यान रखो जो भी common iron हो जैसे agcl की solubility देख रहे है agno3 डाला तो silver iron देखने cacl2 डाला तो chloride iron जैसे जैसे common iron concentration बढ़ती जाएगी solubility of salt decrease करती जाएगी और NH4 OH एक ऐसा solvent है जिसमें solubility pure water से भी ज्यादा होती है क्योंकि एक iron of salt consume हो जाता एक iron of salt consume हो जाता that's all तो यह इसका option क्या हो जाएगा 0.01 M NH4 OH अरे यह बास समझ में आई slowly काजल बास समझ में आई है note करा कि common iron की presence में solubility कम होनी है जैसे जैसे common iron concentration बढ़ाएंगे solubility of salt further decrease करेगी NH4 OH में solubility बढ़नी है सही है अगला जो concept है oxidation number of sulfur यह तो तुम निकाल लोगे 0 oxidation number तो तुम्हें आता है according to bronsted lorry concept the correct order of relative strength 19 की बात कर रहा हूं correct order of relative strength of basis follows the order यह मुझे बताना है OH- CH3CO- CR- basic nature आपको बताना है conjugate acid based theory में एक line ध्यान रखो जितने भी strong acid or strong base है उनके conjugate acid based हमेशा weak होता है और जितने भी weak acid or weak base है उनके conjugate acid based strong कभी possible नहीं होता है कि strong का strong या weak conjugate acid based होता है अब देखो इससे निकाल देते हैं conjugate acid based पता है h plus ion के difference वाले conjugate acid अगर मुझे बजनाना है तो इसमें h plus ion जोड़ गया water बन गया यह अब आपको acidic strength पता होनी चुँए hcl सबसे strongest हो गया नहीं हो गया acidic acid उसके बाद water is the weakest तो basic strength क्या होगी OH-HN सबसे बड़ा chloride is the weakest base उल्टा हो जाएगा काम कता है अरे बास समझ में आई जितने भी strong SNN उनके conjugate base क्या होंगे? weak होंगे hcl का CL, acidic acid water का OH- यह इदर increase कर रहे यह इदर decrease कर रहे ओके अगला जो है 20th question जो है disproportionation का N factor अभी तक हमने N factor मैंने पहले वाले questions में काफी कवार कर रहे थे तो N factor लेकिन disproportionation reaction is that in which same element is oxidized and well as reduced और उसका N factor निकालने के लिए आप करते क्या है? कि दोनों तरीके से equivalent weight calculate कर थे कर दो कर दो कर दो Cl2 say Cl- plus Cl- 3- 0 say minus 1 and plus 5 same element oxidized and reduced तो नो और Cl- Cl- 0 से minus 1 equivalent weight molecular weight upon N factor 2 क्यों दो आया? क्यों दो आया? यह ध्यान रखो एक क्लोरीन का 0 से minus 1 हो रहा है here 2 क्लोरीन atom are present तो 2 क्लोरीन में 2 electron gain होंगे hence the N factor is 2 अगला है क्लोरीन का Cl- 0 से plus 5 M by 10 हो जाएग 1 क्लोरीन का 0 से plus 5 5 का change है 2 क्लोरीन में 10 का change हो जाएगा M by 2 or M by 10 और इसमें equivalent weight निकालने के लिए equivalent weight of chlorine 2 दोनों को एंटर M by 2 M by 10 10 LCM 5 M plus M 6 M by 10 that is 3 M by 5 N factor क्या होगा? M upon 5 by 3 करूंगा अभी तो आएगा जो नीचे डिवाइड करते है that is the N factor N factor of chlorine is 5 by 3 N factor of chlorine is 5 by 3 तो यह आपका 5 by 3 हो गया अगला जो मैंने बताया था एक शुरू में concept बताया था कि inverse of N factor ratio is the mole ratio यहां पर उल्टा दे रखा है जहां mole ratio दे रखा है मुझे N factor ratio निकालना है आ जाएगा N factor N factor मुझे बताना है किसका equivalent weight of SCL यह note कर लिया 3 M by 5 का N factor M by 3 CLO 3 का समझ नहीं आया क्यों नहीं आया chlorine का 0 CLO 3 पे minus 4 यह नहीं टको CLO 3 पे minus X minus 6 is equal to minus 1 chlorine का plus 5 0 से plus 5 5 का change सही है तो 2 chlorine का क्या हो गया 10 का change M by 10 6 M by 5 3 M by 5 क्या इसको मैं M upon 5 by 3 लिख सकता हूं नहीं लिख सकता हूं और जब मैं इसे 5 by 3 लिख सकता हूं यही तो N factor होगा M upon N factor होगा लिखो लिखो जली से 3 M by 5 3 M by 5 3 M by 5 3 M by 5 क्या है बिल्कुल सही है हटा दू यह आज मैंने जो इसके अलावा इसके अलावा करने की कोशिश करिए हर टाइप के concept इसमें clear हो रहे है और इसको ध्यान से इसके इसके अलावा इसके अलावा करने की जरूरत नहीं है इसके बाद इसके बाद मैंने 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 concept बताया था तुम्हें क्या inverse of n-factor ratio basic concept के lecture कपिल सर से बाद करो MnO2 plus 4scl mol ratio क्या है mol ratio 1 is to 4 हो गया n-factor ratio क्या हो inverse of mol ratio is the n-factor ratio 4 is to 1 अब तुमने यहां 1 आ गया तुमने सीधे answer लगा जिया 1 and that is the wrong one basically क्या है कि MnO2 में MnH plus 4 and here MnH plus 2 2 का change आ रहा है 2 का change आ रहा है और 2 का change आने पार इसका actual n-factor 2 है actual n-factor 2 है अब इस फोर्टो मुझे 2 बनाना है तो मुझे कितने से multiply करना पड़ेगा 1 by 2 से यह 2 बन गया जब इधर मैंने 1 by 2 से multiply करा तो इधर भी 1 by 2 n-factor of SCNH half not 1 और यह तुमने सुना ही नहीं होगा किसी equation में 2m आ गया n-factor half आ गया तो basically जैसी equation आई थी equation में यह नहीं कि SCL का 1 ही होता है m by 1 ही लिखो गए या HNO3 का m by 1 लिखो गए h4 का m by 2 according to the equation जाना पड़े यहां पर SCL का n-factor half है और क्या पुछा है equivalent weight पुछा है न तो n-factor of SCL क्यों half है इसे half से क्यों multiply करना पड़ा है क्योंकि ml plus 4 से क्या हो रहा है plus 2 हो रहा है n-factor of SCL is half and equivalent weight of SCL is equal to m upon 1 by 2 that is 2m this is the answer so equation में कोशी बे निकालना है यही तरीक है inverse of n-factor ratio inverse of mole ratio the n-factor ratio balance करनी है तो balance भी ऐसी होनी है और balancing से n-factor भी ऐसी निकलना है और last इस session का last question है which acts as reducing agent इसका एक concept मैं तुमें बताता है यह note कर लिया है समझ नहीं आया क्या नहीं आया समझ इसको फिर से देखो mn-o2 प्लस 4 SCL है mole ratio 1 is to 4 है मैंने शुरू वाले question में बताया था inverse of mole ratio is the n-factor ratio तो n-factor ratio क्या हो गया 4 is to 1 हो गया अब mn-o2 का n-factor actual में 2 है क्योंकि यह 2 का ही change show करना है तो इसे मुझे 4 को 2 बनाने के लिए 1 by 2 से multiply करना पड़ेगा तो इधर भी 1 by 2 से multiply करना पड़ेगा तो n-factor of SCL क्या हो गया half upon 1 by 2 that is 2 अगला देखो which acts as reducing agent which acts as reducing agent अगर मैंने कोई भी compound लिख दिये और मुझे यह बताना है कि यह reducing agent होगा oxidizing agent होगा या दोनों तरीके से काम करेगा तो इसको जरा लिखते है जैसे H2S लिखा SO2 लिखा H2SO4 लिखा range of oxidation number तुम्हें पता है sulfur के पास 6 electron है यह 2 electron लेगा minus 2 से लेकर plus 6 तक शो कर सकता है 6 electron तक निकाल सकता है minus 2 to 2 plus 6 अब यहां पर sulfur है minus 2 plus 4 plus 6 सोच के देखो कि H2S की मैंने X compound से reaction कराई और कुछ reaction होई क्या sulfur minus 2 से नीचे जाने की हालत में है है यह नहीं है जाई नहीं सकता minus 2 से तो इसे बढ़ना ही बढ़ना है और जब इसे बढ़ना है तो it is all means oxidized और जो substance oxidized होंगे behave कैसा करेंगे reducing agent तो simple सी बात मेरे पास आ गई और जैसे plus 6 है plus 6 हमेशा नीचे ही आएगा यानि reduce ही होगा तो यह कैसा करेंगा oxidizing agent यह दोनों काम कर सकता है बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है तो यह कैसा behave करेंगा both simple आ गया हो कि अगर कोई element अपने lowest oxidation number में present है then it behaves as reducing agent यानि यह क्या हो गया always reducing agent यह कैसा behave करेंगा highest oxidation state में प्रिजेंट है आर्वेज oxidizing agent यह कैसा अप्रियक करेंगा बोथ oxidizing agent as well as reducing agent तो यह गाईश पूरे questions हो गए चार चैप्र बहुत important वाले cover हुए है और जिसमें से questions आपके आती हाते है मतलब four to five questions तुम्हें मिलने चाहिए कह तो कुछ भी नहीं सकते हैं लेकिन four to five questions expected की इनी concept पर मिलने चाहिए इसमें सारे concept आपके clear okay okay guys thank you so much thank you so much thank you so much I am yeah you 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 yeah guys guys सब्सक्राइब करें अब एक काम करना देखो तुमारे आज से आज के तारिक है 17 तारिक है अठारा बारा और दस बारा सॉरी दो और दस बारा और पास 17 दिन अठारवे दिन एक्जाम है आज जाके ये चार चैक्टर रिवाइस कर लो और इन्हें बस्ते में रख दो ठीक है इतना ही टाइम मिल रहा है अब हमें चार-चार चैक्टर हर रोज के रिवाइस करने 17 चैक्टर है टोटल अभी हम आपके 24-25 चैक्टर रिवाइस कर आ चुक है तो आज विपिल सर ने आपको पड़ा दिया ठीक है तो इसे रिवाइस कर लो आज अब ऐसा है कि इसी में से आएंगे इसी में से आएंगे इसी में से आने एक्सपेक्टेट चार चाप्तर में से इसी 4-5 ज्यादा आएंगे सर्फ 4-5 तो मिनिमूम बता रहा है चैनल बॉनिग कर दो एक है लगिन 5 के मिनिमूम है ज़ितने भी आएंगे तो गाईज आपने इस कुछी तरह समझ लिए ना जो पेपर में इन्हें कुछ पर नहीं है इन्हें बोल मोल के दुखी हो गाए कि टेलीग्राम पर जाके ठीक है विपिन सरका आप नेक्स सेक्शन फिजिकल केमिस्ट्री का ही होगा जिसमें हम 12th के टॉपिक और थर्मोडानिमिक्स भी कवर करने हमें कर लेंगे पर सुलिट्स्ट्री केमिकल कानेटिक्स यह चार चैप्टर्स आप पर कवर करेंगे वो भी सारे इंपोर्टेंट हैं उसमें फाइव तुशिक्स पूरी फिजिकल में से 15 कॉर्शिन आपके लोग गौड ब्लस यू बोल रहे हैं सर ओके थैंक्यू थैंक्यू सर आ आप से क्या हो यह जहां पर बैठे हुए बच्चे इनको आप जैसे टीचर से पढ़ने को नहीं मिलता तो बिल्कुल मेंटा बहुत बढ़िया करोगा जब इन्हें मौका मिल रहा है तो यह बहुत जबरदस चीज है यह सब कपिल सर की वज़े से हैं यह समझ लो हम लोग भ आप बच्चों का मेसेज आता है कि सर नीट प्रेप का वीडियो कोर्स हमने जॉइन किया यह कर लेंगे सर तो बच्चे हमारे से कहते हैं मैंने नीट प्रेप का वीडियो कोर्स जॉइन किया पहने मेरे 430 आ रहे थे अब मेरे 540 आ ठीक है तो चीज यह समझ लीजे गाइस अभी जो चल रहा है न विपिन सार जैसे टीचर जब पढ़ाते हैं तो फिजिकली पढ़ाने की ज़रौत नहीं है यह फिजिकली आपके पास से नहीं बैठे ना आप इनके क्लास्रूम में नहीं बैठे पर आपको समझे आगे ना चार चैप्टर तो यह पावर है इस मीड आपको उठके कोटा दिल्ली वगरा इन सबकी ज़रौत नहीं है घर पे बैठके बहुत अच्छी तरीके से तयारी कर सकते हैं ठीक है गाइस तो गाइस एट चीज़ है कल का हांसर मतलब हुई 25 को रखेंगे है कुछ इन और नहीं हो पाएगा क्योंकि अंकूर का कुछ emergency आ गया तो मैं आपको थोड़ा एक updated schedule बेज दूँगा पर कल वाला session नहीं है पर सो डॉक्टर शर्मा का session होगा तो एक बार मैं बोल्ट पर लिख देता हूँ more session tomorrow चीक है और Friday को डॉक्टर एनके शर्मा का है Friday को डॉक्टर एनके शर्मा का है आपको schedule आपके पास है यदि आप telegram पे हो तीन chapter cover होंगे धाई chapter locomotion and movement नहीं पर ज्यादा question नहीं कर सकता question की कमी नहीं हो कहीं पर भी जाके solve कर सकते हैं इस वाले format में 20-25 questions से ज्यादा नहीं हो सकते हैं locomotion करेंगे, excretory products करेंगे और nervous system part 1 करेंगे तो बहुत सारे question telegram पे पड़े हैं आप वहापे जाके solve कर सकते हैं diagram based paper है उसको कर सकते हैं तो आपके पास सारे resources available है अब आज जो बचा हुआ टाइम है इसमें 4 chapter promise करें, revise कर लेंगे, that is very important इससे है न यह सारी चीज़ consolidate हो जाएगे, एक बार paper वापिस देख लो, उसके solution वापिस देख लो ठीक है चले गाइस, best of luck अब आपसे next time मिलेंगे okay guys, okay, thank you